कथा का पहला दिन जियां खबर यूपी के कुसी नगर जिले के तम कुई राजविधासबा छेतर के बरसीना बुजुर्ग में चल रहे स्रीमत भागवत कथा का पहला दिन कथा वाचक पंडित स्री अभिशेक मिश्रा ने कहा कि मनुसिखे जीवन में प्राणी मात्र के लिए जल, हवा अथ्वा भोजन की अतियावसक्ता होती है उसी तरह सरल जीवन जीने के लिए भगवत भजन जरूरी होता है सही मायने में स्रीमत भागवत कता जीवन मुक्ष का साधन है और स्रीमत भागवत ग्रंद प्रेमाशुशक्ती नेत्र गदगद कंड ड्रवित चित्त यो भाव समाधी निग्न परम रशग्य श्री सुक देवजी के प्रमुख से उद्ग्रित हुआ संपूर्ची धानतों का निसकस यह है कि ग्रंद जर्मुव नित्ति के भय को नाश कर देता है भक्ती के प्रवा को बढ़ाता है भवान स्री कृष्न के प्रसनता का प्रथान साधन है मन की सुद्धी के लिए स्रीमत भागवत कता से बढ़कर और कोई साधर नहीं स्रीमत भागवत कता देताओं को भी दूरलब है तबी परिछित जी की सभा में सुक देव जी ने कथा मृत के बदले में अमृत क्रस नहीं लिया ब्रमा जी ने सत्य लोग में उन्होंने बत्ताए कि अपनी लीला समाप्त करके जब भागवान नीज धाम को जाने के लिए उद्धित हुए तो सभी भक्त गुरों ने प्रातना किया कि हम आपके बिना कैसे रहेंगे तब भागवान ने कहा कि वे स्रीमत भागवत कता में समाय है यह ग्रंद सास्वत उ प्राणियों का इसे रहेंगे विए प्राणियों का इस ता गुजारा कैसे होगा और तलीव प्राणियों का यही स्वरूप रह गया है उनके पास बुद्धी भी नहीं है और धन भी नहीं है कैसे लोगों का गल्यान कैसे होगा है जब प्रश्पन की चीजिए पूछा जाए उसकी बिधी बताई गई है प्रेम से कहिए स्रडाधे जैसी अराम राधे राधे आप लोग बोल नहीं रहें बैसे एक बार प्रेम से कहिए राधे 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 बोलबंदा बन भी हरेला लेकिजए जोनकाजी अठासी हजार डिसी सूद जी महराज से प्रश्पन करते हैं जोनकाजी